नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नाजमिन सिदिकी स्वागत करती हूँ आपका पॉजिटिव नियूज में लॉंच हुई महिलाओं के लिए 24 घंटे काम करने वाली हेलप लाइन जाने इसके बारे में सब कुछ ये हेलप लाइन सेवा पर सिख्षित विशेशग्यों की एक टीम के साथ काम करेगी केंद्रिय महिला एवंपाल विकास मंत्री श्रीमती स्मृती जुबिन इरानी ने 27 जुलाई को हिंसा से प्रभावित महिलाओं के लिए 24R7 हेलप लाइन नंबर को लॉंच किया है हेलप लाइन का उद्धिश्य हिंसा से प्रभावित महिलाओं को 24 घंटे आपात कालीन और गेर आपात कालीन शिकायतों और परामर्श सेवाएं प्रदान करना है इस सेवा का पुलिस अस्पतालो जिला विदिक सेवा प्राधिकरन मनो विज्ञानिक सेवाओं जैसे उप्युक्त प्राधिकारियों से जोड़ कर और एक ही नंबर के माध्यम से देशबर में महिलाओं से संबंदित सरकारी कारियकरमों के बारे में जानकारी प्रदान करने का लक्ष है ये हेल्प लाइन सेवा महीला सुरक्षा को सरवच्छे प्रात्मिक्ता देते हुए महीला एवंबाल विकास मंत्रा ले और राष्ट्रे महीला आयोग द्वारा शुरू की गई है इस नई हेल्प लाइन का मक्सद हिंसा से प्रभावित महीलाओं के लिए एक सुविधा प्रदान करना है जैसे पुलिस से मदद मनोसामाजिक परामर्ष और अन्य सेवाओं के साथ वन स्टोप सेंटर तक पहुंच बनाना है महिलाओं के खिलाफ हिंसा से सम्बंदित मुद्दों पर मदद की सुविधा के लिए हेलप लाइन सेवा 24 गंटे काम करेगी राश्टी महिला आयोग ने इस बारे में ट्वीट किया है आयोग की तरफ से बताया गया है कि देश भर में हेलप लाइन नंबर 78-27-170-7827-170-170 पर हर वो महिला 24 गंटे में कभी भी कॉल कर सकती है जो घरेलू हिंसा या फिर किसी भी तरह की हिंसा का शिकार हुई है आयोग की तरफ से बताया गया है कि इस हेलप लाइन की जरीए महिलाओं को किसी भी समय जानकारी और मदद मुहिया कराई जाएगी ये हेलप लाइन सेवा पर सिख्षित विशेशग्यों की एक टीम के साथ काम करेगी नई दिल्ली में राष्टिय महिला आयोग के परिसर से संचालित होने वाली इस हेलप लाइन पर 18 वर्षिया उससे अधिक उमर की कोई भी लड़की या महिला फोन करके सायता प्राप्त कर सकती है राष्टिय महिला आयोग NCW अपने वेधानिक शासन देश के तहत देश भर में महिला अधिकारों से वन्चित होने की विबिन श्रेणियों के तहत शिकायतों को देखा जा रहा है